प्रधानमंत्री नरेंद्र modi बुधवार को अमेरिका के दौरे के लिए रवाना हो गए। भारतीय समय के अनुसार करीब 3:30 बजे पीएम वाशिंगटन पहुंचे। इस अहम दौरे के दौरान प्रधानमंत्री modi कई अहम कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे। अमेरिका पहुंचने के बाद प्रधानमंत्री modi ने ट्वीट कर कहा कि गर्मजोशी से स्वागत के लिए वाशिंगटन डीसी में भारतीय समुदाय का आभारी हूं। हमारे प्रवासी हमारी ताकत हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जब वाशिंगटन के जॉइंट बेस एंड्रयूज पर उतरे तो वहां बड़ी संख्या में मौजूद भारतीयों ने तिरंगा लहराकर जोरदार स्वागत किया। अमेरिका पहुंचने से पहले पीएम ने विमान के अंदर ही एक तस्वीर पोस्ट की जिसमें वो कुछ जरूरी फाइलों को पढ़ रहे हैं। खुद की तस्वीर पोस्ट करते हुए पीएम ने लिखा, लंबी उड़ान का मतलब पेपर्स और कुछ फाइल वर्क के माध्यम से जाने का अवसर। पीएम modi आज करीब 12:30 बजे अमेरिकी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस से मिलने के लिए आइजनहावर एग्जीक्यूटिव ऑफिस के लिए रवाना होंगे। पीएम modi ने आगे बताया कि वो राष्ट्रपति बाइडेन, ऑस्ट्रेलियाई पीएम स्कॉट मॉरिसन और जापान के पीएम योशिहिदे सुगा से भी मिलेंगे। पीएम modi कल व्हाइट हाउस में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के साथ पहली व्यक्तिगत द्विपक्षीय वार्ता करेंगे, जिसके बाद क्वाड लीडर्स शिखर की बैठक होगी। पीएम modi वाशिंगटन से न्यूयॉर्क भी जाएंगे। पीएम modi 25 सितंबर को यूएन जनरल असेंबली के 76वें सेशन के दौरान जनरल डिबेट को संबोधित करेंगे। चंडीगढ़ में वर्ल्ड कार फ्री डे पर सीएम manohar lal ने अपने आवास से सचिवालय तक साइकिल चलाकर लोगों को पर्यावरण बचाने का संदेश दिया। इस दौरान सीएम manohar lal ने कहा कि प्रदूषण बढ़ रहा है और पर्यावरण की सुरक्षा हमारा जिम्मा है। सीएम ने कहा कि कम से कम एक दिन लोग डीजल और पेट्रोल के वाहनों पर ना चलें, ई वाहन ज्यादा चलाएं, साइकिल से पैदल और साइकिल से चलें और पैदल भी चलें, इससे स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा, प्रदूषण भी नहीं होगा। सीएम ने कहा कि कोविड में सबसे ज्यादा ऑक्सीजन की कमी महसूस हुई। ऑक्सीजन वायुमंडल में बढ़ाने के लिए हमने ऑक्सीजन स्थापित किए। सीएम ने कहा कि पेड़ों की पेंशन का भी एक यूनिक प्रोजेक्ट हरियाणा में शुरू किया है। वन विभाग ने 3 करोड़ नए पेड़ लगाने का फैसला लिया है। सीएम manohar lal ने कहा कि सीएनजी पर बहुत सी बसें हमने की हैं, अब ई व्हीकल की ओर भी हम विचार कर रहे हैं। धीरे धीरे मंत्रियों, विधायकों की गाड़ियों और सभी सरकारी गाड़ियों को भी ई वाहन में बदलेंगे।
वर्ल्ड कार फ्री डे के मौके पर हरियाणा के परिवहन और खनन मंत्री मूलचंद शर्मा सुबह सबसे पहले साइकिल से सेक्टर 7 चंडीगढ़ निवास से मुख्यमंत्री आवास पहुंचे। मूलचंद शर्मा ने भी सीएम के साथ साइकिल चलाकर सचिवालय पहुंचे। पर्यावरण बचाने के लिए नेताओं ने साइकिल चलाकर ईंधन बचाने का संदेश दिया। प्रदेश भर में वर्ल्ड कार फ्री डे मनाया जा रहा है। इस मौके पर डीसी और एडीसी अपने तमाम कर्मचारियों के साथ साइकिल से कार्यालय पहुंचे। इस दौरान सेक्टर 12 लघु सचिवालय परिसर में बाइक और कार पार्किंग पूरी तरह से प्रतिबंधित की गई। साइकिल और पैदल पहुंचने वाले कर्मचारियों का गुलाब के फूल देकर स्वागत भी किया गया। जिला उपायुक्त जितेंद्र यादव ने वर्ल्ड कार फ्री डे पर अधिकारियों कर्मचारियों को वाहन न चलाने के निर्देश दिए। चरखी दादरी में कांग्रेस नेता और पूर्व सांसद श्रुति चौधरी ने सांस्कृतिक मॉडल स्कूल में निरीक्षण किया। स्कूल में जलभराव के कारण bjp सरकार पर निशाना भी साधा। पूर्व सांसद श्रुति चौधरी ने कहा कि हरियाणा में विफलताओं का विकास हुआ, जमीनी स्तर पर बैक गियर में चले गए और इसका पता 2.5 साल बाद चलेगा। उन्होंने कहा कि जल निकासी को लेकर प्रशासन अपने दायित्वों को निभाए और जल निकासी करवाए, नहीं तो जलभराव की समस्या के कारण बीमारियां भी बढ़ जाएंगी। कुरुक्षेत्र में स्माइलाबाद में संयुक्त किसान मोर्चा की महापंचायत हुई। अनाज मंडी में हुई किसान बचाओ देश बचाओ महापंचायत। करनाल अनाज मंडी में धान की आवक ने तेजी पकड़ ली। 1509 वैरायटी के साथ पीआर धान की भी मंडी पहुंच रही। फसल लेकर आने वाले किसानों को मंडी के एंट्री गेट पर फसल का गेट पास जारी किया जाता है। एमएसपी में शामिल फसल सरकारी तय भाव पर बिकती है। वह मौजूदा सीजन में मार्केट कमेटी द्वारा मंडी में सभी प्रबंधों के दावे किए गए हैं। सितंबर में जारी बरसात का सीधा असर धान की फसल पर पड़ रहा। किसानों ने बताया कि बरसात के कारण धान में बीमारी आने की आशंका बढ़ गई है और पैदावार भी कम होगी। यमुनानगर के जगाधरी में अनाज मंडी में अधिकांश शेड गेहूं की बोरियों से लदे पड़े हैं। अगर धान की खरीद 25 सितंबर से शुरू होती है तो सिर्फ 2 दिन में लाखों क्विंटल गेहूं की बोरियों का उठान संभव नहीं। मंडी सचिव का कहना है कि फूड सप्लाई विभाग को आदेश दिए गए हैं कि वो गेहूं जल्द से जल्द उठा लें। उन्होंने कहा कि मंडी में उन्हीं किसानों की धान खरीदी की जाएगी जिन्होंने मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करवाया है। उन्होंने कहा कि वो तय दिन के हिसाब से मंडी में धान लेकर आएंगे, जिसमें 16% तक की नमी को स्वीकार किया जाएगा।
मंडी अधिकारियों ने कहा कि मंडी में बिजली पानी की व्यवस्था की जा रही है। पूरी मंडी में 250 के लगभग एलईडी बल्ब लगाए जा रहे हैं। पानी निकासी के प्रबंध किए जा रहे हैं। जींद की सब्जी मंडी में बारिश के चलते सब्जियों के दाम घटकर आधे हो गए। खरीदारी पर असर भी पड़ रहा। सब्जी मंडी सुबह से ही सब्जियों से लबालब भर गई थी। खरीदार भी आना शुरू हो गए थे, लेकिन अचानक आई बारिश के कारण मंडी में ग्राहक कम हो गए। बारिश में सब्जी खराब होने के डर से दुकानदारों, माशाखोरों और किसानों को अपनी फसल आधे रेट पर बेचनी पड़ी। सब्जी विक्रेताओं ने बताया कि बारिश के चलते उन्हें कम दाम पर सब्जियां बेचनी पड़ रही हैं। टमाटर, गोभी के रेट आधे हो गए हैं। अगर बारिश दोपहर बाद होती तो उन्हें सब्जियों के दाम नहीं घटते। सोनीपत की नई अनाज मंडी में धान की आवक शुरू हो गई, जहां अनाज मंडी में फसल रखने की उचित व्यवस्था न होने के कारण किसानों का करीबन 150 क्विंटल धान बारिश की भेंट चढ़ गया। धान बिकने के बाद खरीदारों ने खरीदे हुए धान को लेने से मना कर दिया, जिसको लेकर किसानों में रोष है। किसानों की मांग है कि मंडी में खरीद प्रक्रिया को तेज किया जाए। किसानों ने कहा कि भीगे हुए अनाज को मंडी में दोबारा लेकर आने पर रेट भी कम मिलता है। संयुक्त किसान मोर्चा ने 27 सितंबर को भारत बंद का ऐलान किया। हरियाणा किसान मंच के प्रदेश अध्यक्ष प्रहलाद सिंह बारूखेड़ा ने भारत बंद के ऐतिहासिक होने का दावा भी किया। राहुल गांधी ने ट्वीट कर केंद्र सरकार पर साधा निशाना। राहुल गांधी ने लिखा, modi सरकार सिर्फ मित्रों को के साथ है, लेकिन अधिकार और आत्मसम्मान के लिए सत्याग्रह करे किसान, मजदूर, विद्यार्थी के साथ मैं देश के साथ हूं और रहूंगा। सोनीपत अनाज मंडी में धान पिछले साल की तुलना में ज्यादा रेट पर बिक रहा है। इस बार धान 700 से 800 ज्यादा भाव बिक रहा है। सोनीपत की मंडी प्रशासन ने गेट पास में परेशानी न हो, इसलिए मुख्य काउंटर के अतिरिक्त थर्मल प्रिंटर के जरिए गेट पास रिलीज करने के लिए अलग से कर्मचारी लगाए हैं, जो कि किसानों की लंबी कतार को कम होने से रोकेगा। सोनीपत के अनाज मंडी में 1509 किस्म की करीब 11,000 क्विंटल धान की आवक आ चुकी है, जहां मंडी में खरीद सुचारू रूप से चल रही है। तो वहीं अनाज मंडी सचिव जितेंद्र कुमार ने बताया कि पिछले साल धान 1800 से लेकर 2100 तक बिका था। करनाल में भ्रष्टाचार के आरोपों में 2 सचिव को सस्पेंड करने के बाद इंद्री के सचिव को भी सस्पेंड किया गया। एसडीएम सुमित सुहाग ने जानकारी देते हुए बताया कि मार्केट कमेटी के सचिव को सस्पेंड किया गया है। फसल खरीद को लेकर एसडीएम ने कहा कि पीआर धान की सरकारी खरीद के लिए पूरे प्रबंध किए गए हैं। पीआर धान की सरकारी खरीद की सूचना 1 अक्टूबर से आई है। अगर सरकार की ओर से कोई भी आदेश आता है तो उसे तुरंत लागू किया जाएगा। पिछली बार भी बाहरी फसल को लेकर मंडी में आड़तियों ने के लाइसेंस निलंबित किए गए थे, लेकिन कुछ दिन बाद ही उनके लाइसेंस वैध कर दिए गए थे। शहीद मेजर अनुज राजपूत का पार्थिव शरीर पंचकुला पहुंचा। सेक्टर 20 के श्मशान घाट में शहीद अनुज राजपूत का अंतिम संस्कार किया गया।
हरियाणा विधानसभा स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता ने शहीद मेजर अनुज राजपूत को दी श्रद्धांजलि। मेजर अनूप राजपूत दुर्घटना में शहीद हो गए। मेजर अनुज राजपूत पंचकुला के सेक्टर 20 में रहते थे। हेलीकॉप्टर क्रैश होने की वजह से वो शहीद हो गए। नारनौल के लघु सचिवालय के सभागार में बुधवार को रेड क्रॉस और पावर अरावली प्राइवेट लिमिटेड के सौजन्य से 400 से अधिक दिव्यांग लोगों को कृत्रिम अंग, इलेक्ट्रिक ई रिक्शा और दो पहिया साइकिल वितरित किए गए। इस कार्यक्रम के मौके पर जिला उपायुक्त मुख्य अतिथि के रूप में मौजूद रहे, लेकिन कार्यक्रम की अध्यक्षता रोहतक मंडल के आयकर विभाग के आयुक्त ने की। सिरसा में हाईकोर्ट के आदेशानुसार शहर के सभी चौक चौराहों पर करीबन 50 मीटर की दूरी तक कोई भी वाहन और रेहड़ी खड़ी नहीं होनी चाहिए। आदेश के अनुसार सिरसा ट्रैफिक पुलिस की तरफ से एक अभियान चलाया गया, जिसके तहत सभी के शहर के सभी चौक चौराहों की 50 मीटर की दूरी सभी वाहनों और रेहड़ी पटरियों को हटाया गया। सिरसा ट्रैफिक पुलिस की तरफ से वाहन चालकों, रेहड़ी वालों को चौक चौराहों पर रेहड़ी ना खड़ी करने की हिदायत भी दी गई। गोहाना के खानपुर में भगत फूल सिंह महिला मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस की छात्राओं की हड़ताल का आज दूसरा दिन। दूसरे दिन भारी बारिश के बावजूद एमबीबीएस की छात्राओं का विरोध जारी। बारिश में भी अभद्र भाषा का इस्तेमाल करने वाले प्रोफेसर्स को बर्खास्त करने की मांग को लेकर एमबीबीएस छात्राएं अड़ी हुई हैं। छात्राओं ने कहा कि अगर उनकी मांगों को पूरा नहीं किया गया तो उनका प्रदर्शन जारी रहेगा। 16 सितंबर को माइक्रोबायोलॉजी के प्रोफेसर ने क्लास के दौरान छात्राओं से गाली गलौज की थी, जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। गोहाना रोडवेज कर्मचारियों ने हरियाणा रोडवेज संयुक्त कर्मचारी संघ के बाहर रोडवेज महाप्रबंधक के खिलाफ मोर्चा खोला। गोहाना बस स्टैंड पर रोडवेज के कर्मचारियों ने जीएम पर उनकी मांगों को लेकर अनदेखी का आरोप लगाया। रोडवेज कर्मचारियों का कहना है कि सोनीपत जीएम को 2 महीने पहले 20 सूत्रीय मांग पत्र सौंपा था, लेकिन रोडवेज कर्मचारियों की मांग पर बेरुखी अपनाते हुए उनकी मांग पूरी नहीं की गई। पलवल के गांव पेंगरतू में शराब के नशे में अपने दोस्त की ईंट पत्थरों से हमला कर हत्या करने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। नशे में गास होने के बाद आरोपी ने वारदात को अंजाम दिया। 2 दिन की रिमांड खत्म होने के बाद पुलिस ने आरोपी को अदालत में पेश किया, जहां से आरोपी को जेल भेज दिया गया।
करीना के गांव धनौंदा में पूर्व सरपंच की गोली मारकर हत्या, सरपंच ने ट्रॉमा सेंटर में इलाज के दौरान तोड़ा दम। सरपंच को आपसी रंजिश के चलते मारी गोली, घटना को अंजाम देने के बाद आरोपी मौके से फरार हो गए। पुलिस ने मामले की जांच शुरू की। पलवल में तेज रफ्तार ट्रैक्टर ने 3 छात्रों को टक्कर मार दी। हादसे में 2 छात्रों की मौके पर मौत। हादसे में एक छात्र गंभीर रूप से घायल हो गया। सभी छात्र पैदल चलकर घर जा रहे थे। देश में 24 घंटे में corona virus के 27,323 नए मामले, 34,145 रिकवरी, 385 लोगों की मौत। केरल में 24 घंटे में corona के 15,000 से ज्यादा नए केस आए सामने, एक दिन में 214 मरीजों की मौत। कर्नाटक में 24 घंटे में corona के 818 नए केस, एक दिन में 21 लोगों की मौत। दिल्ली में 24 घंटे में corona के 39 नए केस, एक दिन में 18 मरीज रिकवर हुए। दिल्ली में अब भी 400 केस एक्टिव। प्रदेश में कम हुआ corona, 24 घंटे में corona के 8 नए केस आए सामने, एक दिन में 20 मरीज रिकवर। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में स्थित साई स्कूल धर्मपुर में बोर्डिंग स्कूल में पिछले 3 दिनों के अंदर 79 छात्र और 3 स्टाफ मेंबर corona संक्रमित।